एक Prison Guard चो Death Row के Prisoners को Execute करता है उसने ऐसे ही एक Prisoner का Execution किया और उसके बाद उसकी Wife से ही मिलता है अब आगे क्या होगा यह हम इस Movie में देखेंगे Hello Friends, आज मैं आपको Monsters Ball ही 2001 की एक Hollywood Movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर देजेगा बीना किसी दरीके Explanation स्टार्ट करते है Movie स्टार्ट होती है और हम हमारे Main Character हैंक को देखते है उसे राद में नीन नहीं आती देट पर लेकर जाना चाहता था पर उसे मना कर देती है हैंक के घर पर उसके Old Father भी है एक दिन जब वे Breakfast कर रहे थे तो इनके Garden में कुछ Black लड़के थे हैंक और उसके Father को Black लोगों से सकत नफरत थी उन्हें अपने प्रॉपर्टी से निकालने के लिए हैंक डारेक्ली गन ही लेकर गया एक्चुल में लड़के Sonny की Friends थे Sonny भी देखता है तो अपने Father को रोक लेता है हैंक ने Warning दी कि दोनों मुझे कभी भी दिखने नहीं चाहिए हैंक एक Prison Guard है डेट रोके कैदियों को Execution करने का काम उसका होता है जब वो अपने काम पर जा रहा था तो इन दोनों लड़कों ने अपने Father को कहा और यह उससे मिलने के लिए आए फादर गुसा थे वो हैंक से कहते मेरे लड़के किसी को भी हाम नहीं कर सकते तुम्हें गन निकालने की कोई भी जरूरत नहीं थी अगर तुम्हें गुसा थे तो मेरे पास आ सकते थे वो उससे कभी भी फाइट करने के लिए रेड़ी है हैंक कहता है इन दोनों को मेरी प्रॉपर्टी से दूर रगना बस मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए अब एक दो दिनों में हैंक और उसके टीम एक प्रीज़नर को एक्जेड करने वाले थे यहां हम देखते हैं हैंक के साथ उसका बेटा सौनी भी काम करता है यहां प्रैक्टेस करते हुए सौनी ने कुछ गलती की थी Hank उसे कहता है इस तरीके की गलती नहीं चलेगी हम सब लोगों को बहुती perfect काम करना पड़ता है Sonny first time किसी prisoner को execute करने वाला था शायद इसी वज़े से nervous होका इसलिए Hank उसे कहता है कि यह सिर्फ एक job है इसे जादा seriously मतलेना नेकसिन में उस prisoner से मिलने के लिए उसकी family आई हुई थी उसका बेटा और एक wife है wife का नाम है लटेशिया यह prisoner बहुत अच्छे drawings बनाता था यह अपने बेटे को उसने दिखा है कहा कि आज के बाद तुम मुझे मिल नहीं सकते बेटा बुछता है कि ऐसा क्यों prisoner ने का कि मैं एक अच्छा आद्मी नहीं हूँ जो drawing के talent prisoner में थे वो ही उसके बेटे में भी है वो भी बहुत अच्छे से drawing करता है स्कूल की magazine में भी उसका drawing आने वाला था prisoner को सुनकर बहुत अच्छा लगा वो उसे कहता है मुझे में जो भी गलत है वो तुमारा नहीं तुम सिर्फ मेरा best part हो फिर उसे ने लटीशिया से बात की उसे sorry कहा पिसले 12 सालों से ये prison and murder के इलजाम में जेल में था लटीशिया को हर week अपने बेटे को ले कर आना पड़ता था उसे बुरा तो लगता है पर इन सब से वो तंग आ चुकी थी और finally उसके execution का day आया उसे मरने से पहले drawing करनी थी उसके पास sony और hanky थे तो उनकी drawing वो बनाता है उसकी वीच थी कि last time अपने बेटे से वो phone पर बात कर पाया पर prison के officer ये मना करते है घर पर लडिशिया और उसका बेटा इस phone call का wait करे थे लडिशिया भी आज बहुत disturbed थी उसने देखा कि उसका बेटा चुप चुप कर चॉक्लेट खा रहा था उससे बहुत मारती है क्योंकि वो obese हो चुका था वो अपने बेटे को feet देखना चाती थी जब prisoner को ले जाय जा रहा था तब अचानक से सोनी को उल्टी आके prisoner का execution हुआ पर हैंक सोनी पर बहुत जाता गुसा था क्योंकि prisoner की last walk इस सोनी की वज़े से बरबात हो गे उस पर बहुत गुसा हो गया था उसे बहुत मारता है सब गास ने मिलकर हैंक को रोक लिया अगली सुबा हैंक सोनी के बास आया उसे कहता है कि घर से निकल जाओ सोनी भी अब बहुत जाता गुसा था उसने अपनी गन निकाली और हैंक को बहुत मारता है कहता है कि अब देखो कैसा लगता है सौनी ने हैंग से बूचा क्या तुम मुझे हेट करते हो हैंग की मदर सौनी को छोड़ कर चली गई थी और सौनी उसे उसकी याद दिलाता है तो इसी वज़े से हैंग ने का कि हाँ मैं तुम्हें हेट करता हो सौनी को बहुत बुरा लगा वो अपनी गण से खुदखुशी कर लेता है नेक सीन में हम देखते हैं कि लटीशा अपने जॉब पर गई थी पर हो हमेशा लेट हो जाती है क्योंकि अपने बेटे का उसे खैल रगना पड़ता है उसका बॉस इससे दंग आ चुका था इस वज़े से उसने उसे फायर कर दिया आज कर लेटीशा को पैसो के बहुत प्रॉल्म थी अगर उसने पैसे नहीं लाए तो अपना घर भी खो सकती है इसके बाद हम देखते हैं इस सौनी का फ्यूनरल हुआ सौनी के ग्रैंड फादर कहते हैं कि वो वीक था उस ऐसा नहीं करना चाहिए था हैंग को बहुत बुरा रगता है जहाँ पर सौनी की डेथ हुई थी वहाँ से उसने बुलेट निकाली रात में वो फिर से आईस क्रीम खाने के लिए गया उसके हमेशा की वेटर अभी हाँ नहीं थी तो इसके जगा अपर लटीशिया थी उसने इस जगा अपर जॉब ले लिया था ये दोनों थोड़ी से फॉर्मल बाते करते हैं और उसके बाद हैंग यहाँ से चला किया वो फिर उसी लड़की के पास आता है जिसके बास सौनी जाया करता था उस लड़की ने बुझा कि सौनी कैसा है सौनी की बात सुनकर हैंग बहुत ज़्यादा सैड हो किया वो वैसे ही वहाँ से चला जाता है अब वो ये जॉब नहीं कर सकता था हैंग ने रियलाइस किया कि जो जॉब वो और सौनी करते हैं ये बहुत ही घटिया है, इसी जॉब की वज़े से सॉली ने सोसाइड कर ली, अब वो ये जॉब नहीं करना जाता था, तो इससे रिजाइन कर देता है, ये बात जब उसने अपने फादर से कही, तो कहते हैं, तुने बहुत बड़ी गलती की, तुम मुझे अपनी मदर की या हैंग उन में अपने आपको देखता है, उन जैसा उसे नहीं बनना, वो पूरे टाउन पर घुमा और अपने ले एक पिट्रूल पंपाई कर लेता है, एक राद लटीशया की डूटी खतम हुई, पर बाहर बहुत बारिश थी, वो अपने एक कस्टमर की छटरी चुरा लेत हैं, जब ये दोनों रस्ते से जा रहे थे, तो किसे ने उसके बेटे को गाड़ी से उड़ा दिया, शावेद वही गुंडे थे, जिनकी अमरेला उन्होंने ली थी, रस्ते पर लटीशया लोगों की हेल्प मांगती है, वहां से हैंग गुजर रहा था, तुसे वह हेल्प क कर जाओ, हैंग लटेशा से कहता है, कि जिसने भी ये किया, वह बचेगा नहीं, मैंने डिटेक्टिव से बात की, और इसकी इन्वेस्टिकेशन वो करने वाले हैं, लटेशा कहती है, क्या वो सचमुच में करेंगे, अमेरिका में ब्लैक लड़के के मर्डर की, कोई भी इन इन्वेस्टिकेशन नहीं करने वाला, अगली दिन सौनी के फ्रेंड्स हैंग से मिलने के लिए आये हुए थे, और सौनी के लिए उन्हें सौरी कहते हैं, हैंग ने फर्स टाइप उनका नाम उनसे पूछा, वो जब सिटी में जा रहा था, तो लटेशा वाक करते करते अप अब तुम्हारी शिफ्ट खतम होगी, मैं तुम्हें घर पर ड्रॉप कर सकता हूँ, यह मेरे घर की वेपरी है, लटीशा भी इसके लिए मानगे, उससे बुछती है कि उस दिन तुमने मुझे हेल्प क्यों कि, तुम रूके क्यों, हैंग क्याता है, उस मुमेंट पर मैंने जादा कुछ सोचा नहीं, मैं तुम्हारा दर समझ सकता हूँ, अभी अभी मेरे बेटे की भी डेट हुई थी, मैं एक अच्छा फादर नहीं बन पाया, बोरो एक बहुत ही आइडियल बेटा था, उसकी डेट के बाद मुझे लग रहा था, इससे मैं सास ने ले पा रहा, म हैंग को पता था कि वो क्या फील करती है, लेटेशा को भी कमफर्ट की जरूरत थी, तो इस वज़े से ये दोनों इंटिमेट हो गए, सुबा जब हैंग घर पर आया, तो रात में उसके फादर को जरा चोट आके ही थी, वो अब आराम कर रहे थे, आज कल वो अपना खैल र थी, वो कहता है, वैसे भी मुझे इसका कोई भी यूज नहीं है, वो अपने काम पर चल कर जाती थी, और न्यू काम करने के लिए सेव कर रही थी, पर हैंग उसे गिफ्ट कर देता है, इन दोनों की रिलेशनशिप अच्छी तरीके से डेवलोप हो रही थी, एक दिन था, तो मुझे भी निग्रो लड़किया पसंद थी, ये बोलना बहुत ही ओफेंसिव था, और लड़ी श्याओ को इस पर बहुत जादा गुस्सा आ गया, वो यहां से जा रही थी, हैंग भी घर वापस आया और उसे रोकने की कोशिश करता है, पर वो मानती नहीं और यहा मनना चाहता, हैंग ने कहा कि में भी नहीं, इसका मदलब है अगर अपनी फादर की बात तुम मानता रहा, तो वो भी उनकी तरह अकेला ही पड़ेगा, वो रात में लड़ी शाओ को मनाने के लिए किया, पर वो अब भी उससे बात नहीं कर रही थी, अगले दिन उसने जो क हैंग का लोन पे नहीं किया, तो उसे अप घर से बाहर निकाल देते हैं, लेटिशा ने फिर हैंग को कॉल किया, उसका सारा सामान हैंग अपने घर में रख देता है, लेटिशा की बेटे की जो भी सामान था, वो हैंग ने अपने बेटे के रूम में रखा, वो उससे कहता ह मुझे तुम्हारा हमेशा खैल रखना है यह दोनों फिर इंटिमेट हो गए आज रात हैंक को फिर से आइस क्रीम खाना था वो लटीशा के लिए भी लेकर आने वाला है वो बाहर गया था तो लटीशा फिर से अपने बेटी की तस्वेश देखने के लिए रूम में गई यहाँ आपर वो सौनी की चीज़े देखती है उसके हस्बन ने हैंक और सौनी की जो भी फोटो बनाए थी यह उसने वहाँ देखी यह देखकर वो बहुत रुई वो गुसा भी थी और हार ब्रोकन भी जब हैंक आइसक्रीम लेकर वापस आया तो उसका गुसा शान्थ हो गया था वो से कहती है चलो हम पोश में बैठते हैं हैंक ने अपने हाथों से उसे आइसक्रीम खिला है जब यह दोनों एक दुसरे से मिले थे तो दोनों बहुत ही तकलिफ में थे एक की पेन वो शेर करते हैं एक दुसरे को समझ सकते हैं फिर हैंग आप में मूवी के फर्स में जिस तरीके से दिखाया गया था कि वो ब्लैक लोग को हेट करता था पर हम सब लोग एमोशन्स की वज़े से जुड़े हुए हैं जहाँ एमोशन्स हैं वहाँ पर हम एक दुसरे में डिफरेंस नहीं कर सकते हैं उससे लेटिशिया मिली उसके वो बहुत प्यार में था लेटिशिया भी बात देख सकती हैं यह दोनों मिलकर अपनी आगी की लाइफ कंटिन्यू करते हैं यह दोनों पोर्श पर बेटे हुए थे और स्टार्स को देख रहे थे और इसी एक ब्यूटिफुल मुमेंट पर इस मुवी का एंड होता है अगर आपको आज का एक्स्प्लेशन अच्छा लगा